पाकिस्तान में चुनावी नतीजे करीबन साफ हो चुके हैं। वो फिलाल पीछे चल रहे हैं। कि तरफ से कुछ इस तरीके से शडियंत्र रचा गया। कि इलेक्शन कमीशन ने इमरान खान की जो पाटी है उसका जो चुनाव चिन था यानि की बैट उसे पूरी तरीके से रद कर दिया। इलेक्शन कमीशन की तरफ से इमरान खान की जितनी रैलिया होनी थी चुनावी रैलिया उन सबी को भी रद कर दिया गया। आप कोई भी रैलिय नहीं कर सकते हैं क्योंकि अभी तक का अकड़ा ये बताता है कि इमरान खान को 34 साल की सजा जो हो चुकी है। अब आप ये समझे रैलिया रद कर दी गई। चुनाव चिन जो है वो पूरी तरीके से रद कर दिया गया। कोई भी जो रैलिय है उनकी तरह से नहीं की जा रही थी, कोई मीटिंग्स जो है वो नहीं की जा रही थी लेकिन इन सब के बीच में। आज जब चुनावी नतीजे सामने आए तो हर कोई हरान रह गया कि भाई ऐसा क्या हो गया कि इमरान खान जो है वो अचानक से जीतने लग गए, लोगों के दिलों में राज करने लग गए, लेकिन आप ये भी समझे कि ये जो चुनावी नतीजे सामने आ रही है, ये सर्फ वाते थे कि नवाज शरीफ जो है वो चुनावी मैदान में उत्रे और जीते और इसी लिए पिशले दुनों हमने देखा भी कि आकर सेना की तरफ से किस तरीके से इम्रान खान को लेकर लगा तार्गेट जो है वो किया जारा था तमाम चीज़ें की गई लेकिन आप इन सब के यतोर के जो नेता है वो उतर गए निर्दलीओं मीद्वार के तौर और अब उन्रध으면 कि तौर पर ूत्रे तो सबसे बड़ी बात क्या थी वह थी अपनी आवाज जन्ता तक हुचा आने के लिए लेकिन क्या करते एलेक्शिं कमीशन ने तो मना कर दिया कि आप तो डैलिया कर नेग सकते। Đ expectations कि है। सोशल मीडिया के जरिये इम्रान खान ने वर्चुल रैली कर नीष Stormी और आप याद किजिए वर वक्त जब पहली वर्चुल रैली हुई थी तो एक लाग से जादा लोग पहुचे थे अब आप ऐसे में समझें कि उपर जो कुछ भी बीत रहा है पाकिस्तान में सेना की तरह से जो कुछ उन्हें टार्गेट किया जा रहा है उन सभी बातों को लबो लबाब करके जो है इमरान खान अपनी रैलियों में इस्त पाकिस्तानी सेना के आला कि ये भी का जा रहा है कि बंदू की नोग पर जो है इमरान खान के ये जो नेता है इन्हें किसी भी पार्टी के वोट करने के लिए मालनीजे नवाज शरीफ की बात कर ले बिलावल बुटो की बात कर ले दोनों ही पार्टियों को सपोर्ट करने के लिए बंदू की नोग पर पाकिस्तानी से न कह सकती है और आप ऐसे में वो भी कुछ नहीं कर पाएंगे झाल झाल